तो डायरेक्ट हम लोग <clears throat> जो मेनली rope haulage पढ़ेंगे ना, ये चार है: direct rope haulage, endless rope haulage, ठीक है, main and tail rope haulage और ग्रेविटी हॉलेज। एक मिनट यार, ठीक है। डायरेक्ट rope haulage में क्या होता है, ये जो डायरेक्ट rope haulage है, सिंपल सा इसमें क्या रहता है, एक ड्रम रहता है, ठीक है, ट्रैक रहेगा, ये हॉलेज ट्रैक हो गया, और ड्रम रहा, रोप रहा, रोप से टब अटैच रहा। सिंपल ये डायरेक्ट rope haulage यही होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, थोड़ा सा थ्योरी देख लो, हो सकता है कभी gate के एग्जाम में भी ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, तो इसका ध्यान रखना कि जो सिंपलेस्ट सिस्टम एम्प्लॉइंग, इसमें वो एक पुलिंग रोप होता है और एक हॉलेज ड्रम होता है। जो ग्रेडियंट होता है वो steeper than one in ten, one in eleven, one in twelve नहीं होगा, मतलब steeper than one in ten मतलब क्या, one in nine, one in eight, one in seven हो जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्योंकि इसमें टब जब माइंस में भेजते हैं, एम्प्टी सेट ऑफ टब्स, जब खाली टब को हम लोग माइंस में भेजते हैं तो क्या होता है, ग्रेडियंट के सहारे है, ग्रेडियंट के हेल्प से वो अंडरग्राउंड में जाता है, ठीक है ना। तो अगर हम लोग फ्लैट ग्रेडियंट रख देंगे, फ्लैट, तो उस केस में क्या होगा, टब अंडरग्राउंड में जाएगा ही नहीं, बीच में कहीं अटक जाएगा। इसलिए जो ग्रेडियंट रहेगा वन इन टेन या उससे स्टीपर रहेगा। इसमें जॉ क्लच यूज करते हैं। जब प्रशांत सर मैकेनिक्स मतलब mining मशीनरी का थोड़ा सा पोर्शन पढ़ाएंगे ना, तो उनसे जॉ क्लच क्या होता है, फ्रिक्शन क्लच क्या होता है, वो डिटेल में डिस्कस कर देंगे। और किसी को साउंड का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है क्या? इधर से तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए शंकर, वो तुम्हारा हो सकता है नेटवर्क थोड़ा इशू होगा, इंटरनेट कनेक्टिविटी तो हाँ थोड़ा सा पुअर होगा, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। और किसी को साउंड का प्रॉब्लम हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है, ठीक है। इसमें जो रोप स्पीड होता है वो आठ से बारह किलोमीटर पर आवर होता है। इसमें सिर्फ सिंगल ट्रैक रिक्वायर्ड होता है। अभी होता है ना इसमें, मान लो कि ये मेन रोप होल मतलब मेन हॉलेज ट्रैक हुआ, अब इसी में है कि जहाँ पे टर्निंग वगैरह होता है, ठीक है ना, जहाँ पे गुलाई बोलते हैं एक तरीके से, कि मान लो खाली टब इधर से आ रहा है, इधर से खाली टब आ रहा है, तो खाली टब को हम लोग इधर लाके खड़ा कर दिए और लोडेड टब ये क्या रहेगा, दोनों आपस में ज्वाइन हो जाएगा, ठीक है ना। और इधर से जो लोडेड टब आया है उसको यहाँ पर रखेंगे, इस लाइन पर रखेंगे लोडेड टब को। खाली वाला जब आया तो उसको फिर जो बोलता है एक तरीके से लोकल लैंग्वेज में लूज को काट के लोडेड टब को अटैच कर देंगे, वहाँ से टब को डिटैच कर देंगे रोप से, रोप को लोडेड टब में एड जोड़ देंगे और यहाँ से लोडेड टब को फिर बाहर निकाला जाएगा। तो वही बोलता है कि जो यहाँ पे branch road deviating at an angle of not more than forty degree, मतलब ये जो ब्रांच रोड निकाल रहे हैं ना, इसका डेविएशन चालीस डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और हम लोग यहाँ पे slip ring induction motor use करते हैं। डायरेक्ट rope haulage में हम लोग slip ring induction motor use करते हैं, ठीक है। बस ये थोड़ा सा थ्योरी था। देखो ये टब होता है ना, टब है, इसी में रोप अटैच रहेगा, ठीक है। ये टब है, यहीं पे रोप अटैच रहेगा, इधर ड्रम है मान लो, और यही टब क्या है, ग्रेडियंट के सहारे अंडरग्राउंड में जाएगा, ठीक है। तो हम लोग सिंपल अब ये थ्योरी बस डायरेक्ट rope haulage ज़्यादा थ्योरी जानना नहीं है, बस यही है। हम लोग कुछ इस पर न्यूमेरिकल करेंगे। न्यूमेरिकल क्या करेंगे, क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन gate में आया हुआ है कभी, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है कि एक डायरेक्ट rope haulage है, ठीक है ना, डायरेक्ट rope haulage सिस्टम, ये मान लो डायरेक्ट rope haulage सिस्टम का हम ट्रैक बना दिए हैं। Is to be used in a mine having a length of haulage plane is thousand metre. मतलब ये जो हॉलेज प्लेन है, मतलब जिसमें टब का मूवमेंट हो रहा है, इसका लेंथ दे दिया है वन थाउजेंड मीटर, ठीक है। और जो ग्रेडियंट दिया हुआ है, ये ग्रेडियंट वन इन फोर वाले ग्रेडियंट पे, ठीक है ना, वन इन फोर का ग्रेडियंट है। क्या बोल रहा है, एन आउटपुट ऑफ सात सौ ton per shift of seven hour, मतलब जो शिफ्ट में एक्चुअल होलिंग टाइम हो रहा है वो सात घंटा हो रहा है, ठीक है ना। तो सात घंटे में सात सौ टन प्रोडक्शन हो रहा है, सात सौ टन सात घंटे में हो रहा है, तो एक घंटे में कितना होगा, मतलब हंड्रेड टन पर आवर हो रहा है। कि एक घंटा में जो प्रोडक्शन हो रहा है ये डायरेक्ट rope haulage यूज करके वो हंड्रेड टन का हो रहा है, ठीक है। जो मैक्सिमम स्पीड है रोप का, हॉलेज के rope haulage का, वो स्पीड दिया हुआ है पंद्रह किलोमीटर पर आवर।
तो इसमें क्या पूछा हुआ है कि determine the number of tubs per set, कि मान लो ये रोप हो गया, ये टब अटैच है, कि एक सेट में हम लोग कितना नंबर ऑफ टब अटैच कर रहे हैं, ये नंबर ऑफ टब के बारे में पूछ रहा है। जब दिया हुआ है कि प्रत्येक टब का है ना जो होल्डिंग कैपेसिटी है, मतलब प्रत्येक टब दो टन कोयला ले सकता है, लोड दो टन का ले सकता है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक घंटे में हम लोग कितना टन प्रोडक्शन कर सकते हैं वो निकाले हैं। डायरेक्टली दिया हुआ नहीं था, वो दिया हुआ था कि सात घंटे में सात सौ टन निकाल रहे हैं, तो एक घंटे में सौ टन निकाल रहे हैं, ठीक है। डायरेक्ट rope haulage का स्पीड दे दिया है कि पंद्रह किलोमीटर पर आवर से रोप का मूवमेंट हो रहा है। ये जो लेंथ है, लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन दे दिया है थाउजेंड मीटर है और उसका ग्रेडियंट वन इन फोर दिया हुआ है। और दिया हुआ है कि प्रत्येक टब का जो कैरिंग कैपेसिटी है, लोड लेने का कैपेसिटी है, क्षमता है, वो दो टन है। और एक दिया हुआ है कि time required for changing and delay. मान लो क्या हो रहा है, खाली टब को हम लोग नीचे लेके जा रहे हैं, ये ड्रम है यहाँ पे, ठीक है ना, ये ड्रम से रोप अटैच है, खाली टब को हम लोग नीचे लेकर जा रहे हैं, ठीक है ना। ये लोड होगा, फिर ये जब लोड हो जाएगा तो इसको हम लोग फिर ऊपर लेके आएंगे, एम्प्टी को नीचे जाना है, लोडेड को फिर जब ये फुल हो जाएगा तो ऊपर आएगा। तो क्या होगा, जो टब को जोड़ने काटने में जो भी डिले हो रहा है उसको दिया हुआ है चार मिनट लग रहा है। अब हम लोग निकालना है कि एक सेट में कितना नंबर ऑफ टब रहेगा। इस टाइप से क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है ना। तो सिंपल है, हम इसको सोल्व करते हैं, क्वेश्चन को पूरा हम सोल्व करते हैं स्टेप बाय स्टेप। कि स्पीड ऑफ हॉलेज क्या दिया हुआ है, पंद्रह kilometre per hour. Speed of haulage दिया हुआ है पंद्रह किलोमीटर पर आवर, मतलब क्या, पंद्रह गुने थाउजेंड डिवाइड बाय साठ, मतलब इसको मीटर पर मिनट कर दे रहे हैं, ठीक है ना। कि एक मिनट में वो जो टब है कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर सकता है, जो हॉलेज है वो टब को कितना दूरी तक खींच पाएगा, एक मिनट में निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा कट उठ के पूरा, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, दो से पचास, मतलब ढाई सौ मीटर पर मिनट। मतलब हॉलेज की एक तरीके से जो स्पीड दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि एक मिनट में दो सौ पचास मीटर तक वो मूव करवा सकता है। तो लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन क्या दिया हुआ है, थाउजेंड मीटर। जो लेंथ दिया हुआ है जिसके अलोंग इस टब को खींचना है वो थाउजेंड मीटर है।
ठीक है। तो मतलब क्या कि दो सौ पचास मीटर एक मिनट में ट्रेवल कर रहा है, तो एक मीटर एक बटा दो सौ पचास मिनट में, इसलिए थाउजेंड मीटर एक बटा दो सौ पचास इंटू थाउजेंड मिनट में। मतलब क्या एक तरीके से कि चार मिनट में है ना, चार मिनट में टब थाउजेंड मीटर ट्रेवल कर लेगा। तो इस केस में क्या है कि खाली टब नीचे जा रहा है, तो खाली टब को जब नीचे लेके जा रहे हैं खाली टब को, तो चार मिनट लेगा। लोडेड टब को जो हम लोग ऊपर लेके जाएंगे तो वो चार मिनट लेगा। और चार मिनट दिया हुआ है क्या कि जो चेंजिंग लूज काट रहे हैं जोड़ रहे हैं उसमें जो हो रहा है वो चार मिनट लग रहा है। मतलब क्या टोटल बारह मिनट में, टोटल बारह मिनट लगेगा एक ट्रिप कंप्लीट करने में। बारह मिनट में एक ट्रिप होगा। यहाँ किसी को दिक्कत हो रहा है? टोटल जो बारह मिनट होगा उसमें से क्या होगा, सिर्फ एक ट्रिप कर पाएगा। क्यों? क्योंकि हम लोग एक ट्रिप कब बोलेंगे कि जब खाली टब नीचे गया है, वो लोड होके फिर ऊपर आ गया है, तो एक ट्रिप हुआ है वो, तभी कोयला निकला है। मतलब एक ट्रिप वो बारह मिनट में कर रहा है। तो इसमें दो चीज का रिलेशन लिंक करना है कि एक ट्रिप जब वो बारह मिनट में कर रहा है, बारह मिनट में एक ट्रिप, ठीक है, तो एक मिनट में कितना ट्रिप करेगा, वन बाय ट्वेल्व ट्रिप। इसलिए वन आवर में मतलब साठ मिनट में कितना ट्रिप करेगा, साठ मिनट में one by twelve into sixty मतलब फाइव ट्रिप। तो देखो एक हम लोग क्या निकाले कि एक घंटे में, मतलब एक घंटे में कितना ट्रिप करेगा, पांच ट्रिप करेगा। और यहाँ पे क्या निकाले हैं कि एक घंटा में मेरा आउटपुट कितना हो रहा है, सौ टन हो रहा है। मतलब पांच ट्रिप एक घंटा में पांच ट्रिप कर रहा है और एक घंटा में सौ टन निकल रहा है। मतलब क्या, पांच ट्रिप करके मेरा कोयला कितना निकल रहा है, सौ टन निकल रहा है। इक्वेशन लिख सकते हैं ना कि वन आवर में जो मेरा आउटपुट है वो हंड्रेड टन का है, ठीक है, और वन आवर में जो टोटल नंबर ऑफ ट्रिप मार रहा है वो पांच ट्रिप कर रहा है। खाली गया नीचे फिर ऊपर आया, पहला ट्रिप हो गया, फिर खाली गया नीचे ऊपर आ गया लोडेड, दूसरा ट्रिप हो गया। इस तरीके से एक घंटे में पांच ट्रिप कर रहा है और एक घंटे में कितना कोयला निकल रहा है, सौ टन निकल रहा है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब कि पांच ट्रिप में सौ टन कोयला निकल रहा है, तो एक ट्रिप में कितना कोयला निकलेगा, बीस टन निकल जाएगा।
ठीक है ना। अब क्या बताया है कि जो खाली टब है उसका कैपेसिटी कितना है, दो टन कोयला वो ले सकता है। एक टब का जो कैपेसिटी है वो दो टन का है। तो हमको कितना चाहिए, एक ट्रिप में हम लोग बीस टन कोयला निकालेंगे, एक ट्रिप में बीस टन कोयला निकाल लेंगे और एक टब का कैपेसिटी दो टन है, तो मतलब हम लोग को दस टब चाहिए होगा, है ना। कि दो टन कोयला एक टब में आ रहा है तो एक टन कोयला एक बटा दो टब में आएगा, इसलिए बीस टन कोयला one by two into twenty मतलब दस टब में आएगा। यही क्वेश्चन पूछा हुआ था कि हमको कितना नंबर ऑफ टब रिक्वायर्ड होगा। शिफ्ट का प्रोडक्शन दे दिया है, चेंजिंग टाइम दे दिया है, मतलब लूज वगैरह काटने जोड़ने का, और साथ में यहाँ पे क्या दे दिया है, स्पीड क्या है rope haulage का, और हॉलेज प्लेन का लेंथ क्या है। तो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है और आ भी सकता है, अभी भी आई है ये। तो इसमें देखो हमको क्या लिंक करना है, एक तो ये डाटा है, लिंक किसको किसको करना है ये सोचो कि हम लोग एक घंटा, कहाँ चला गया पॉइंटर, कि हम लोग एक घंटे में कितना ट्रिप कर रहे हैं, कितना टन कोयला कर रहे हैं, ठीक है ना, यही निकाल लें यहाँ पे। और यहाँ पे क्या निकालें हम लोग कि एक घंटे में हम लोग कितना ट्रिप कर रहे हैं, अब दोनों की इक्वेट कर दिए कि एक घंटा में पांच ट्रिप कर रहे हैं और एक घंटा में सौ टन कोयला निकल रहा है, मतलब क्या पांच ट्रिप करके हम लोग सौ टन कोयला निकाल पा रहे हैं, इसका मतलब एक ट्रिप में हम लोग बीस टन कोयला निकाल पा रहे हैं। तो एक ट्रिप में बीस टन कोयला निकालना है तो हम लोग को पूछा हुआ है कि नंबर ऑफ टब कितना होगा, नंबर ऑफ टब कितना होगा। जब प्रत्येक टब का कैपेसिटी दो टन है तो सिंपल देख लो कि एक टब का कैपेसिटी दो टन है और हमको बीस टन कोयला निकालना है, मतलब दस टब चाहिए तभी तो बीस टन कोयला निकलेगा। तो ये क्वेश्चन है, ठीक है ना। किसी को डाउट है? डाउट नहीं होगा तो फिर तुम लोग से क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे, ठीक है ना। तो तुम लोग सिर्फ ये करना है क्या कि स्पीड ऑफ हॉलेज से स्टार्ट करना है, न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है कि मतलब जो हॉलेज का स्पीड दिया हुआ है कि उसके लिए कि एक मिनट में कितना मीटर वो ट्रेवल कर रहा है। तो जो लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन दिया हुआ है, ठीक है, जो लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन दिया हुआ है उसके लिए हम लोग निकाल लेंगे कितना मिनट में वो पूरा मतलब एक बार या अंदर चला जाए या बाहर आ जाए, कुछ भी, खाली टब नीचे चला जाए या लोडेड टब बाहर आ जाए, उसके अकॉर्डिंग हम लोग खाली का जाने का, लोड का आने का और जो टाइम लग रहा है चेंज उंज करने में, लूज वगैरह काटने में, वो मतलब लेके कि बारह मिनट में एक ट्रिप कर रहा है, बस ये निकल गया तो तुम्हारा इक्वेट करके सॉल्व कर देना है। एक क्वेश्चन सॉल्व करो, ये क्वेश्चन तुम लोग, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि आउटपुट जो है वो हंड्रेड टन पर शिफ्ट है, ठीक है ना, और एक शिफ्ट मतलब चार घंटा का ही चल रहा है, चार घंटा में सौ टन प्रोडक्शन हो रहा है। लेंथ ऑफ हॉलेज रोडवे चार सौ पचास मीटर दे दिया है, स्पीड ऑफ हॉलेज बारह किलोमीटर पर आवर दे दिया है, time required for changing and delay six minute दिया हुआ है। तो बोला है calculate the number of zero point eight ton capacity tub. वहां जो टब का कैपेसिटी दो दिया हुआ था, यहाँ क्या है कि एक टब का capacity zero point eight ton है, तो टोटल नंबर ऑफ टब कितना चाहिए। ये क्वेश्चन सॉल्व करो। हंड्रेड टन पर शिफ्ट है ये फोर आवर में, ठीक है ना, मतलब एक घंटा में पच्चीस टन कोयला निकल रहा है, और हम लोग निकाल लेंगे इधर से क्या कि एक घंटा में कितना ट्रिप कर रहा है। सॉल्व करो सभी लोग, ठीक है, एक घंटा में कितना ट्रिप कर रहा है, हम भी सॉल्व करते हैं, तुम लोग भी सॉल्व करो। किसी का आंसर आया?
आया किसी का आंसर? अर्पित, आदित्य, कुछ नहीं करना है, सिंपल सा है कि एक घंटे में देख लो कितना टन हो रहा है और इधर एक घंटा में कितना ट्रिप करवा देना है, और दोनों को इक्वेट कर लेना है। मतलब एक इक्वेशन मान लो वन हो गया ये, और दूसरा इक्वेशन मान लो यहाँ से कि इक्वेशन टू हो गया। प्रिंस, कहीं पे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो बताओ, अगर कहीं कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो। क्या आवाज आवाज वगैरह जा रही है कि नहीं? किसी कुछ रिप्लाई नहीं आ रहा है यार। सेवन, एक आंसर आया। अभिषेक तुम्हारा आंसर आया। प्रिंस, मंजीत, अरुण, सुभाजीत, आदित्य, शिव प्रसाद, राजपाल।
कृष्ण मोहन कुमार तुम्हारा आठ कैसे आ रहा है यार? देखो एक बार फिर से समझ लो, इतना देर नहीं लगना चाहिए। हाँ सेवन जिसका आ रहा है ठीक आ रहा है, सेवन जिसका भी आ रहा है सही आ रहा है। आदित्य फाइव गलत है, फाइव नहीं आएगा। देखो यहाँ पे क्या है, फिर से एक बार देख लो, हंड्रेड टन फोर आवर में दे रहा है, तो हम लोग वन आवर में निकालने के ट्वेंटी फाइव टन आ रहा है, कि एक घंटे में जो प्रोडक्शन हो रहा है वो पच्चीस टन का हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग क्या निकालेंगे कि स्पीड कितना दिया हुआ है, बारह किलोमीटर पर आवर, मतलब क्या दो सौ मीटर पर मिनट, मतलब एक मिनट में जो है ना दो सौ मीटर तक ट्रेवल कर सकता है। तो लेंथ ऑफ हॉलेज रोडवे क्या दिया है, चार सौ पचास मीटर। इसका मतलब क्या कि दो सौ मीटर एक मिनट में ट्रेवल कर सकता है, तो एक मीटर एक बटा दो सौ मिनट में, इसलिए चार सौ पचास मीटर चार सौ पचास डिवाइड बाय दो सौ, ठीक है ना। ये जो भी आ रहा है पाँच चक बीस, पाँच नौ पैंतालीस, इसको राउंड अप कर लो थ्री मिनट, ठीक है ना। नाइन कितना आ रहा था तुम लोग का, चार दूना आठ, चार दूना आठ, टू पॉइंट टू फाइव आया होगा ना, तो ठीक है। टू पॉइंट टू फाइव को हम राउंड यहाँ पे राउंड अप कर दिए हैं थ्री मिनट। अगर तुम लोग टू पॉइंट टू फाइव लिए होगे कोई, तो क्या हो रहा है कि two point two five minute अंदर जाने में, two point two five minute बाहर आने में, प्लस छः मिनट, मतलब कितना हो जाएगा, दो दो चार, साढ़े चार और छः, मतलब साढ़े दस मिनट। इसको राउंड अप में इसलिए किए हैं कि अच्छा सॉलिड फिगर आए, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर टू पॉइंट टू फाइव पे भी कैलकुलेशन किए हो गए, अगर टू पॉइंट टू फाइव पे भी कैलकुलेशन किए हो गए तो आंसर सही रहेगा, वो रेंज में आंसर दिया हुआ रहेगा, ठीक है ना। तो हम उसको राउंड अप करके क्या लिए कि तीन मिनट अंदर जाने में, तीन मिनट बाहर आने में और छः मिनट लग रहा है चेंज करने में, या कुछ डिले हो रहा है, तो टोटल बारह मिनट हो गया। बारह मिनट में एक ट्रिप कर रहा है, मतलब एक घंटा में कितना ट्रिप कर रहा है, पांच ट्रिप। मतलब क्या कि एक घंटा में इधर पच्चीस टन प्रोडक्शन हो रहा है वन आवर में, और इधर वन आवर में फाइव ट्रिप हो रहा है। इसका मतलब कि फाइव ट्रिप में कितना हो रहा है, ट्वेंटी फाइव टन हो रहा है। तो एक ट्रिप में कितना हो रहा है, फाइव टन हो रहा है। ये इक्वेशन टू। अब दोनों को इक्वेट किए हैं कि एक घंटे में पच्चीस टन हो रहा है और इधर एक घंटे में पांच ट्रिप हो रहा है, ठीक है ना। ये था कि एक घंटे में पांच ट्रिप हुआ है, ठीक है, तो दोनों की इक्वेट कर दे कि पांच ट्रिप में पच्चीस टन निकल रहा है कोयला, तो एक ट्रिप में पांच टन निकल रहा है, एक ट्रिप में पांच टन कोयला निकल गया। अब ये क्या कि एक ट्रिप में हम लोग को पांच ही टन कोयला निकालना है और टब का कैपेसिटी कितना है, जीरो पॉइंट एट टन दिया हुआ है। मतलब क्या कि zero point eight ton tub एक टब में आ रहा है, जीरो पॉइंट एट टन जो कोयला है वो एक टब में आ रहा है, तो एक टन कोयला one by zero point eight tub में आएगा, इसलिए फाइव टन कोयला कितने टब में आएगा, इंटू फाइव कर दिए, पॉइंट हटा के जीरो दिए, जो भी आ रहा है सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो इसको राउंड अप कर दिए, क्योंकि टब को तो सिक्स से ज़्यादा बढ़ गया, टब को तो राउंड फिगर में फिर सेवन करना होगा, या सिक्स पॉइंट वन भी रहता तो उसको सेवन राउंड अप करना पड़ता, ठीक है। किसी को दिक्कत, आदित्य दिक्कत हो रहा है क्या, या तुम्हारा इसके कारण आंसर चेंज हुआ था, ये बताओ जरा। अभिशेष तुम्हारा मतलब जो फाइव आने क्या रीजन है जरा बताओ जरा, मतलब टू पॉइंट टू फाइव लियो है इसलिए फाइव आ गया है या कहीं मिस्टेक हुआ था? आ गया ना, ठीक। और अभिशेष तुम्हारा कहाँ प्रॉब्लम हो रहा था, चेक करो एक बार। आ गया है तो एक क्वेश्चन और सॉल्व करो तुम लोग, ठीक है ना। ये तीसरा क्वेश्चन है, सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है, सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है तो सेम क्वेश्चन है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, इसका आंसर एक बार में सभी का सही होना चाहिए। टू पॉइंट टू सेवन से फाइव से भी सेम आ रहा है ना, ठीक है। ये क्वेश्चन सॉल्व करो। हम तीन क्वेश्चन इसलिए एग्जाम्पल में लिए थे क्योंकि ये थोड़ा है ना माइंड में सेट होने में थोड़ा डिफिकल्ट होता है कि क्या निकालना है, कैसे निकालना है। बहुत बार हो जाता है उल्टा कैलकुलेशन हो जाता है कि जो हम लोग वहां पे निकाल रहे हैं ना ये वाला चीज, बहुत बार ये वाला उल्टा कैलकुलेशन हो जा रहा है यहाँ पे, ठीक है ना, हो जाता है कि एक मिनट में दो सौ पचास मीटर तो उल्टा होने लगता है तो फिर वहां गलत हो जाता है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, इसका आंसर देखो। कृष्ण मोहन कुमार एम टी वाले हो छोड़ दो, समझ में नहीं आ रहा है तो छोड़ दो, ठीक है। ये तीसरा क्वेश्चन सॉल्व करो। ये mainly U P P S C M I वालों को और gate वालों को हम बताना चाह रहे हैं। इसका भी सीधा हो जाएगा यहाँ से क्या कि एक घंटे में पच्चीस टन हो रहा है ना, पच्चीस टन पर आवर।
ठीक है, इसमें पाँच आ रहा है तो सही है, ठीक है। और देखो सुभाजित का फाइव आ गया है, और किसी का आ रहा है आंसर, क्योंकि अभी हम छोटा स्टार्ट किए हैं, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा अभी न्यूमेरिकल का, ठीक है ना। देखो सभी का आ रहा है। और नाइन किलोमीटर पर आवर दिया हुआ, सीधा इसको nine into thousand divide by sixty, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, दो से पचास, मतलब डेढ़ सौ मीटर पर मिनट। मतलब क्या यहाँ भी आ जाएगा तीन प्लस तीन प्लस छः मतलब बारह मिनट। मतलब यहाँ भी हो जाएगा कि पांच ट्रिप कर रहा है एक घंटे में और पच्चीस टन कोयला निकल रहा है, तो एक ट्रिप में पाँच टन। एक टब का कैपेसिटी एक टन का है तो पांच टब रहेगा तो पांच टन हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, तो ये तीन एग्जाम्पल ध्यान रखना। हो सकता है बेसिक लेवल का अगर क्वेश्चन पूछना चाहे तो यहीं से क्वेश्चन वो दे देगा एग्जाम में। यू पी पी एस सी वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला, ठीक है। अब हम दूसरा थोड़ा जा रहे हैं, थोड़ा इसमें अब है कि फ्रिक्शन वगैरह का कंसेप्ट जोड़ेंगे, ठीक है ना, फ्रिक्शन ग्रेडियंट वगैरह का। एक हम इंक्लाइन प्लेन ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है ना, हॉलेज ट्रिक हो गया ये। यहाँ पे एक ड्रम है, ये इस पे रोप है। ये ध्यान रखना कि जब हम लोग डायरेक्ट rope haulage यूज करते हैं ना, डायरेक्ट rope haulage अगर जब सरफेस पे रह रहा है, जब इंक्लाइन मतलब सरफेस पर रख रहे हैं हम लोग डायरेक्ट rope haulage को, तो क्या कर रहा है उस केस में वो जो लोडेड टब है, लोडेड टब को वो, ये मान लो इंक्लाइन ग्रेडियंट, ठीक है ना, यहाँ पे तुम्हारा इंक्लाइनेशन दिया हुआ रहेगा, ये जनरली थीटा दिया हुआ रहेगा, नहीं तो one in ten one in seven ऐसा करके दिया हुआ रहेगा, ठीक है। लोडेड टब को क्या कर रहा है, बाहर खींच रहा है। इस पे एक ठीक है, ये टब हो गया और ये रोप है। रोप क्या हो रहा है, बाहर आ रहा है। तो बहुत बार क्या होता है देखना, जो जनरली होता है कि इसमें फ्रिक्शन कहाँ कहाँ काम कर रहा है। जब हम टब को खींच रहे हैं, ठीक है ना, ये जो टब को खींच रहे हैं बाहर, पूरा लोडेड टब है, सारा टब क्या है, लोडेड टब है। उस केस में क्या है, जो मेरा डायरेक्ट rope haulage है वो सरफेस पे है और टब क्या है, लोडेड टब है। तो रोप जो होता है ना, जैसे मान लो हम लोग यहाँ पे पुल्ली वगैरह यूज कर देते हैं, ठीक है ना, पुल्ली वगैरह यूज करते हैं, घिरनी वगैरह जिसको बोला जाता है, घिरनी वगैरह गोलाई वगैरह पे यूज करते हैं। क्या होता है रोप का भी, जैसे टब का तो फ्रिक्शन हो ही होगा ही। मान लो टब जो मूवमेंट कर रहा है ट्रैक पे, तो मान लो टब अभी खड़ा है, ठीक है ना, इसको हम पुश किए, टब का मूवमेंट नहीं हुआ, फिर इसमें हम ज़्यादा फोर्स लगाए, टब का मूवमेंट नहीं हुआ, फिर इसमें ज़्यादा लगाए, तो एक टाइम आया कि टब का मूवमेंट स्टार्ट होगा। तो टब इतना देर तक मूव क्यों नहीं कर रहा था, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा लग रहा था। जो फ्रिक्शनल फोर्स था, जो भी हम जो फ्रिक्शनल फोर्स था वो ज़्यादा था, जितना भी फोर्स हम लगा रहे थे उससे ज़्यादा फ्रिक्शन फोर्स लगा रहा था, जिसके कारण क्या हो रहा था, टब का मूवमेंट नहीं हो रहा था। तो टब कब मूव करेगा, जब जो भी फ्रिक्शन फोर्स यहाँ पे लग रहा है टब के व्हील पे, और जो हम लोग पुलिंग फोर्स लगा रहे हैं, जब पुलिंग फोर्स उस फ्रिक्शन फोर्स से एक्सीड कर जाएगा तो क्या होगा, टब का मूवमेंट स्टार्ट होगा। तो इसमें और साथ में क्या होता है, ये जो रोप होता है ना, रोप भी होलेज ट्रैक पे रगड़ खाता है। बहुत बार क्या होता है, रोप भी जो है वो होलेज ट्रैक या जो भी हम लोग दिए हुए हैं, घिरनी वगैरह पुल्ली वगैरह जो भी दिए हुए हैं, उसके थ्रू क्या होता है, फ्रिक्शन होता है रोप का भी। तो इसमें क्या लेते हैं हम लोग, फ्रिक्शन होता है टब का, फ्रिक्शनल फोर्स ऑफ टब जो भी काम कर रहा है, फ्रिक्शन रोप का भी काम कर रहा है, क्योंकि रोप का भी फ्रिक्शन हो रहा है होलेज ट्रैक के साथ, क्योंकि रोप का वजन इतना भारी होता है कि वो ट्रैक पे सट ही जाता है, वो एक्चुअल में ऐसा होता है। ये फ्रिक्शनल फोर्स हो गया, ठीक है ना, टब का और रोप का। साथ में क्या हो गया, जो ग्रे हम लोग क्या कर रहे हैं, लोडेड टब है, अगर रस्सा टूट जाएगा तो किधर भाग जाएगा, भागेगा नीचे की ओर भागेगा। मतलब क्या, ग्रेडियंट भी काम कर रहा है यहाँ पे, ग्रेविटेशनल फोर्स भी काम कर रहा है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या रोप पे भी काम करता है, क्योंकि रोप का भी वजन होता है, रोप का भी वजन होता है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स भी काम कर रहा है टब पे, फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी जो होता है, ठीक है ना, टब पे, और फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी ये रोप पे काम कर रहा है।
तो ये चार फोर्स है ना, मतलब फ्रिक्शन फोर्स टब का प्लस ग्रेविटी फोर्स टब का, फ्रिक्शनल फोर्स रोप का प्लस ग्रेविटेशनल फोर्स रोप का, ये चार फोर्स काम करता है जब हम लोग लोडेड टब को बाहर की ओर खींचते हैं। किसके द्वारा? डायरेक्ट rope haulage का यूज करके। तो हम इसको जो जो भी ट्रैक्टिव एफर्ट लगा रहे हैं, ट्रैक्टिव एफर्ट क्या हो गया कि जितना फोर्स रिक्वायर्ड रहा इसको मूव करवाने के लिए, तो वो क्या हो जाएगा, हम जी लिख रहे हैं, ठीक ना, ग्रेविटेशनल फोर्स जो भी हो गया फुल टब का, जब लोडेड टब है उसका, plus frictional force of full tub, G plus F क्या हो गया, जी क्या हो गया gravitational force of full full tub, और एफ क्या हो गया frictional force of full tub. G क्या हो गया ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ रोप जो उस पे रोप पे लग रहा है, और साथ में फ्रिक्शनल फोर्स जो रोप पे लग रहा है, एफ वन। हम इसको लिख देते हैं डिटेल में कि जी एफ क्या है, कि तुम लोग कंफ्यूजन ना हो। तो ट्रैक्टिव एफर्ट का ये जो लिखे हुए ना, सिर्फ इसको ध्यान में रखना। अगर ये ध्यान में रह गया तो अगर एग्जाम में डायरेक्ट rope haulage का क्वेश्चन आएगा कि लोडेड टब को बाहर की ओर खींचा जा रहा है, तो क्वेश्चन इजीली बन जाएगा, क्योंकि वैल्यू बाकी पुट करना आसान है, ठीक है ना। जी क्या है वहां पे, जो इक्वेशन लिखे हैं, जी क्या है वहां पे, जो ग्रेडियंट रेजिस्टेंस काम कर रहा है। और सभी लोग gate वाले हैं ना, कुछ न्यूमेरिकल तुम लोग अगर s ghatak का बुक होगा, mine haulage and pump by S ghatak, वो बुक अगर होगा तो तुम लोग ठीक है, नहीं है तो फिर मंगवा लो इस बुक को, ठीक है ना। वहाँ पे बहुत सारा न्यूमेरिकल तुम लोगों को पंप हॉलेज से रिलेटेड मिलेगा, तो वहाँ वहीं से सोल्व करना है न्यूमेरिकल ये वाला, mine haulage and pump by S ghatak, mine pumps, हम नाम बुक का लिख दे रहे हैं, mine pumps haulage and winding भी दिया हुआ है इसमें, ठीक है ना। हॉलेज एंड वाइंडिंग किसके द्वारा, s ghatak, घातक नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। फर्स्ट टाइम जब हम अपने सीनियर के पास ही ये बुक को देखे हुए थे ना, तो हम इसको पढ़े थे घातक, s ghatak, मतलब सही तुम बोला, ये घातक वाला ही बुक है, घटक, लेकिन इसको पढ़ना है, ठीक है ना, घातक नहीं है। जी क्या हो गया, gradient resistance of full tubs, ठीक है ना। क्योंकि हम लोग अभी जितना भी अभी सारा जो इंडलेस के बारे में पढ़ेंगे, self acting incline incline जो है, मैन एंड टेल रोप पढ़ेंगे, तो वहां जहां भी यूज होगा ना, तो जी मतलब तुमको यही समझना है, gradient resistance of full tub, F मतलब फ्रिक्शन बोल दो, friction of full tubs, full मतलब ध्यान रखना, बहुत बार लोडेड टेयर दे देता है। फ्रिक्शन ऑफ फुल टब्स, ये क्या होता है, friction, coefficient of friction into W, और ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, gradient of full tub W into I, I होगा ग्रेडियंट, ठीक है ना, आई इस टर्म में दिया हुआ रहेगा वन इन एन के फॉर्म में, one in ten, one in twelve इस टाइप से दिया हुआ रहेगा, तो डब्ल्यू इंटू आई से मल्टीप्लाई कर देना है। स्मॉल जी वन क्या है, ये है gradient resistance of rope, gradient resistance of rope, ये कितना हो जाएगा, ये कैपिटल डब्ल्यू था ना, तो ये स्मॉल डब्ल्यू रहेगा, स्मॉल डब्ल्यू और आई तो सेम रहेगा, और एफ वन क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन ऑफ रोप, कि जो रोप का मूवमेंट हो रहा है कितना फ्रिक्शन काम कर रहा है, तो म्यू वन और रोप के लिए डब्ल्यू स्मॉल लिखे, ये डब्ल्यू फ्रिक्शन ऑफ रोप के लिए डब्ल्यू वन है, ठीक है ना, ये डब्ल्यू वन है, ठीक है ना, ये भी डब्ल्यू, वो कैपिटल डब्ल्यू है, डब्ल्यू वन है, ये डब्ल्यू वन ध्यान रखना, ठीक है ना, डब्ल्यू वन इसको नोमेनक्लेचर कर दिए, चेंज कर दिए डब्ल्यू से, क्योंकि स्मॉल डब्ल्यू अगर लेंगे तो एम्प्टी टब के लिए लेंगे। तो इसी फॉर्मूला पे, मतलब जो भी है ना, इसी फॉर्मूला पे ये क्वेश्चन सॉल्व होता है इसका, कि डब्ल्यू इंटू आई हो गया प्लस म्यू इंटू डब्ल्यू हो गया plus W one into I हो गया plus mu one into W one हो गया। ये डब्ल्यू वन है, ये डब्ल्यू वन है, तो ये ट्रैक्टिव फोर्स होता है। बस यही फॉर्मूला तुम लोग को इसके लिए ध्यान रखना होगा कि जब हम लोग टब को, लोडेड टब को डायरेक्ट rope haulage की हेल्प से बाहर की ओर लेके जा रहे हैं तो क्या क्या फोर्स काम कर रहा है और इसके अकॉर्डिंग हम लोग को डाटा पुट कर देना है। तो हम पहला एक क्वेश्चन लेते हैं, एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं उस क्वेश्चन को। देखो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, किसी को दिक्कत है एक बार फॉर्मूला तुम नोट कर लो, ठीक है ना, ये फॉर्मूला नोट कर लो, फिर हम लोग नेक्स्ट अभी क्वेश्चन करेंगे।
सिर्फ यही फॉर्मूला यूज करो लास्ट में कि हम लोग ये दोनों कंपोनेंट कहाँ का है, लोडेड टब का है। लोडेड टब पे जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है और लोडेड टब पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। और ये क्या हो गया, जो रोप पे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है और जो रोप पे फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, बस, और कुछ नहीं है। यहाँ पे देखो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, डायरेक्ट rope haulage के केस में दिया हुआ है, कहाँ है, टॉप ऑफ एन इंक्लाइन, मतलब direct rope haulage top of an incline पे है। तो उस केस में क्या पूछा हुआ है यहाँ पे कि क्वेश्चन जो पूछा हुआ है कि calculate the minimum size of electric motor in kilowatt required to work the haulage assuming gear efficiency seventy percent and motor efficiency इतना, ठीक है ना। तो सीधा हो गया कि जहां पे जैसे दिया हुआ है कि जो डायरेक्ट rope haulage कहाँ सिचुएटेड है, वो टॉप ऑफ इंक्लाइन पे सिचुएटेड है। तो सीधा हम लोग ध्यान में रखना है फॉर्मूला कौन सा, कि पावर क्या होगा। पावर जब भी होता है फोर्स इंटू वेलोसिटी लिख सकते हैं। तो ट्रैक्टिव एक तरीके से क्या, जो ट्रैक्टिव फोर्स निकालो तो फोर्स ही है ना एक तरीके से। हम लोग पावर कैसे निकाल लेंगे, ट्रैक्टिव फोर्स निकाल लेंगे, ये फोर्स ट्रैक्टिव फोर्स हो जाएगा, ठीक है ना। और उसको वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये जो स्पीड दिया हुआ है इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्रैक्टिव फोर्स निकल जाएगा। तो ट्रैक्टिव फोर्स निकालने के लिए क्या करना होगा, हम लोग को फुल टब का फ्रिक्शनल फोर्स, फुल टब का ग्रेविटेशनल फोर्स, रोप का फ्रिक्शनल फोर्स प्लस रोप का ग्रेविटेशनल फोर्स, बस यही लिखना है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कैसे, अब यहाँ पे देखो क्या क्या दिया हुआ है कि length of incline five hundred metre दिया हुआ है, ठीक है। ग्रेडियंट दिया हुआ है वन इन सेवन, मतलब आई क्या है one by seven. Number of loaded tubs per set, मतलब एक सेट में कितना नंबर ऑफ टब है, छह है। और वेट ऑफ लोडेड टब कितना है, वन पॉइंट फाइव टन है। मतलब क्या है, हम लोग यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, म्यू इंटू ये डब्ल्यू है, ठीक है ना, म्यू इंटू डब्ल्यू है। ये क्या है, weight of loaded tub, fully loaded tub, मतलब एक टब का लोड डेढ़ टन का है तो छह टब का कितना हो जाएगा, नौ टन का हो जाएगा, ठीक है। स्पीड ऑफ रोप दिया हुआ है, वेट ऑफ रोप दिया हुआ है one point five four K G per metre, मतलब क्या एक मीटर जो रोप है ना उसका weight one point five four K G है, तो पाँच सौ metre length of incline plane है तो उतना रोप भी तो रहेगा, अंदर जाएगा उतना।
तो क्या हो जाएगा पाँच सौ मीटर के लिए, उसके करस्पॉन्डिंग हो जाएगा पाँच सौ मीटर के लिए one point five four into five hundred. Coefficient of tub friction, मतलब ये म्यू दे दिया है टब के लिए, ये म्यू दे दिया है रोप के लिए, ठीक है, आई दे दिया है, म्यू दे दिया है, ये म्यू दे दिया है कि, किसके लिए, टब के लिए भी दे दिया है, ये म्यू दे दिया है रोप के लिए भी दे दिया है, ठीक है। अब हम लोग इसी फॉर्मूला पे हम लोग सारा डाटा पुट करते हैं। पहला क्या है, म्यू इंटू डब्ल्यू, मतलब frictional force of fully loaded tub, ठीक है ना, क्या है, frictional force of fully loaded tub. तो कितना टब है, छह टब है, प्रत्येक टब का वेट कितना है, वन पॉइंट फाइव है, टन में है तो इसको केजी में कन्वर्ट कर ले रहे हैं, इंटू म्यू दिया हुआ है, तो फ्रिक्शनल फोर्स क्या है टब का, वन बाय फिफ्टी है, तो ये वन बाय फिफ्टी कर दिए, ठीक है। सेकेंड में क्या है, फुल्ली लोडेड टब का जो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है वो कितना है, तो छह टब है, प्रत्येक टब का वजन वन पॉइंट फाइव टन है, इसको फिर से केजी में कन्वर्ट कर दिए हैं, और आई का वैल्यू वन बाय सेवन दिया हुआ है ना, आई का वैल्यू क्या है, वन बाय सेवन। नेक्स्ट क्या है, फ्रिक्शनल फोर्स ऑफ जो रोप में लग रहा है, रोप में टोटल कितना फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, तो रोप का लेंथ कितना है one point five four K G per metre, मतलब एक मीटर रोप का length one point five four K G है, तो जितना लेंथ ऑफ इंक्लाइन है, मान लो ये रोप तो पाँच सौ मीटर नीचे तक जाएगा, तो पूरा रोप का वजन लेना, पूरा रोप का वेट कितना हो जाएगा into five hundred K G, K G में ऑलरेडी दिया हुआ है, इंटू म्यू वन से मल्टीप्लाई करना है, तो ये फ्रिक्शन कितना दिया हुआ है, वन बाय टेन दिया हुआ है, तो ये वन बाय टेन हो गया, प्लस ये क्या है, डब्ल्यू वन है किसका, रोप का, तो रोप का डब्ल्यू वन कितना हो जाएगा, फिर से वही हो जाएगा one point five four into five hundred into gradient कितना दिया हुआ है, ग्रेडियंट वन बाय सेवन दिया हुआ है। तो यहां से क्या निकल जाएगा, मेरा ट्रैक्टिव फोर्स है ये निकल जाएगा। किसी को दिक्कत है यहाँ पे तो बताओ, gate वाले किसी को दिक्कत है यहाँ पे? ये कैसे निकाले हम, कुछ नहीं किए हुए हैं। हम लोग को इस चीज को ध्यान में रखना होगा कि टब को हम लोग बाहर निकाल रहे हैं तो कौन कौन सा फोर्स उसके ऊपर काम कर रहा है, ठीक है। और ये ध्यान रखना कि अगर थीटा दे देता है चालीस डिग्री तीस डिग्री ऐसा, तो सीधा उसको है ना टेन थीटा एज्यूम कर लेना कि फोर्टी डिग्री दिया हुआ है, थीटा अगर फोर्टी डिग्री दिया हुआ है तो उस केस में क्या इन्वर्स करके उस केस में निकाल लेना कि वन इन एन के फॉर्म में निकाल लेना, ठीक है। वैसे जब भी देगा ये ग्रेडियंट के फॉर्म में ही देगा। यहाँ तक किसी कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग यहाँ पे सारे को कैलकुलेट करेंगे ट्रैक्टिव फोर्स को, तो कितना हो जाएगा one hundred eighty plus one two eight five point eight plus seventy seven plus one hundred ten. सभी को कैलकुलेट करेंगे ना तो ये उतना ही होगा, ठीक है। तो ये ट्रैक्टिव फोर्स कितना आ जाएगा, देखो ट्रैक्टिव फोर्स जो भी आ रहा है one six five two point eight, ये केजी में आएगा, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग सारा डाटा केजी में किए हुए थे। ये ट्रैक्टिव फोर्स निकल गया। अब क्या था, स्पीड ऑफ हॉलेज दिया हुआ था नाइन किलोमीटर पर आवर। तो देखो क्वेश्चन क्या पूछा हुआ, पहले क्वेश्चन को एक बार ध्यान से देखो। Calculate the minimum size of electric motor in kilowatt, kilowatt में पूछा है, ठीक है ना। तो हम लोग ये जानते हैं पावर क्या होता है, फोर्स इनटू वेलोसिटी होता है। हम लोग फोर्स निकाल रहे हैं, अब फोर्स क्या होगा, हम लोग यहाँ पावर किस में निकलेगा, वाट में निकलेगा। वाट में क्या होता है, इधर न्यूटन हो गया, वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड हो गया। अब वाट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। लेकिन देखो फोर्स किस में निकला है मेरा, केजी में निकला है, तो इसको हम लोग न्यूटन में कैसे करेंगे, नाइन पॉइंट एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, न्यूटन में हो जाएगा ना। अगर फोर्स केजी में निकला है, इसको नाइन पॉइंट एट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा मेरा, न्यूटन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वही लिख दे रहे हैं one six five two point eight into nine point eight, ये क्या हो गया मेरा, न्यूटन में कन्वर्ट हो गया। अब वेलोसिटी को मीटर पर सेकेंड मतलब nine into five by eighteen और डिवाइड बाय अगर थाउजेंड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये पूरा किलो वाट में निकल जाएगा। जो भी निकलेगा ये किलो वाट में निकलेगा। तो आंसर कितना यहाँ से कितना आ रहा है ये सोल्व करने पे, one six five two into nine point eight into nine into five, ये कितना आ रहा है एक बार बता तो कैलकुलेट करके, ये कितना आ रहा है। बाकी कैलकुलेशन है, ठीक है ना, कैलकुलेशन तुम लोग कोशिश करना हमेशा, जिसके पास लैपटॉप है ठीक है, नहीं तो फिर भी, क्योंकि तुम लोग कुछ दिन तो प्रैक्टिस करना ही होगा डेस्कटॉप वगैरह पे माउस का यूज करके कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि हाथ से यूज करने पे तो बहुत इजी हो जाता है, तुरंत हो जाता है। माउस को लेके जाना है, कितना आ गया, फोर्टी पॉइंट फोर थ्री आ गया, ठीक है ना।
और कुछ आएगा मान के चलो फोर फाइव अगर कुछ आएगा तो हम इसको round off forty point four three नहीं कुछ ज़्यादा ही आएगा, ठीक है ना। इसको राउंड ऑफ किए हुए हम मान लो फोर सेवन फोर एट कुछ आएगा ऐसा, फोर्टी पॉइंट फाइव किलोवाट का, सतहत्तर के जगह पचहत्तर होगा। अच्छा यहाँ पे बोल रहे हो सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन ही है ना, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, ठीक है ठीक है। कैलकुलेशन पे नहीं जाओ, कैलकुलेशन देख लो, बुक में भी इसका मतलब गलत ही किया हुआ है, ठीक है ना। ये ध्यान दो कि हम क्या कैलकुलेट करना चाह रहे हैं, उसका स्टेप क्या है, ठीक है ना। Forty point four nine three आ रहा है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग ये भी चेंज हो जाएगा फिर, ठीक है। तो कैलकुलेशन पे नहीं जाना, अभी ये देख लो कि हाँ मतलब क्या निकालना चाह रहे हैं। पावर निकल गया मेरा कि साइज ऑफ मोटर ये होगा, ठीक है ना। लेकिन क्या दिया हुआ है, एक गियर इफिशियंसी दिया हुआ है, एक मोटर इफिशियंसी दिया हुआ है। मतलब क्या होता है कि हॉलेज का मान लो ये ड्रम हो गया, ठीक है ना, तो ड्रम तो इस तरह चलता नहीं है, वो एक मोटर से कनेक्टेड रहता है। क्या हो गया, एक मिनट, हेलो, हाँ शिव, क्या क्या हुआ?
सर मेरा सर ऐप ओपन ही नहीं हो रहा सर सही से, बोर्ड कुछ दिखाई नहीं रहा है, बोर्ड कुछ दिखा रहा है और लाइव क्लास हो रहा दिखा
और तुम तो सुबह में स्टार्टिंग में क्लास में थे ना तुम,
यस सर सर अचानक क्लोज हो गया।
एक बार ऑफ करके ऑन कर लो फिर,
सर बहुत बार ट्राई किया।
या अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल मार सकते हो, नहीं तो क्लास के बाद एक बार बात करते हैं ना फिर तुमसे, ठीक है ठीक
ठीक है सर, एक बार ट्राई करते हैं।
ठीक है ठीक। अगर अनइंस्टॉल करोगे ना तो कुछ डाउनलोड करके रखोगे तो चला जाएगा वो। लाइव क्लास करते करते उसका क्लोज हो गया ऐप, समझे, ठीक है। ये इतना है। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, जो हम क्या बता रहे थे कि जो भी ड्रम वगैरह होता है तो ये क्या होता है, मोटर से कनेक्टेड होता है, ठीक है ना। यहाँ देखना साथ में मोटर होता है, पैंसठ किलोवाट कुछ वैसा किलोवाट का यहाँ पे मोटर अटैच रहता है। उसी तरीके से पंप जब भी पढ़ेंगे हम लोग, ये मान लो पंप है, ठीक है ना, ये पंप है तो साथ में क्या रहता है, मोटर रहता है, क्योंकि ये मोटर जो रहता है वही पंप को घुमाता है। तो उसी तरीके से क्या है, यहाँ पे तो निकल गया कि मेरा मोटर का कैपेसिटी इतना होना चाहिए, इतना किलोवाट रहेगा तो ही मेरा होलेज चलेगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ क्या बोल रहा है, जो गियरिंग एफिशिएंसी वगैरह दिया हुआ है, जो एफिशिएंसी दिया हुआ है वो क्या करता है एक तरीके से, मोटर का एफिशिएंसी नाइन्टी परसेंट है मतलब, और गियर एफिशिएंसी सेवेंटी परसेंट है, मतलब जो भी पावर आया हुआ है ना, हम लोग इससे ज्यादा पावर बढ़ा के देंगे। इफिशिएंसी क्या होता है, output by input, output by input, यही होता है एफिशिएंसी।
तो आउटपुट क्या लेना है हम लोग को, आउटपुट लेना है चालीस पॉइंट पाँच किलोवाट। तो उस केस में इनपुट हम लोग कितना देंगे उस पर, तो इनपुट को क्या करो, तो इनपुट निकालना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, आउटपुट बाय इफिशियंसी। तो आउटपुट कितना है चालीस पॉइंट पाँच किलोवाट, और इफिशियंसी जो दिया हुआ है कितना कितना दिया हुआ है, एक सत्तर परसेंट दिया हुआ है और एक एफिशिएंसी नाइन्टी परसेंट दिया हुआ है। मतलब क्या कि हम लोग जो इनपुट पावर देना होगा मोटर में वो sixty four point three kilowatt का मोटर रखेंगे, मतलब इतना कैपेसिटी वाला मोटर रहेगा ना। तो क्या है कि कुछ मान लो किसी का तो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं होता है, मान लो तुम आठ घंटा पढ़ते हो तो क्या आठ घंटा आठ घंटा ज़्यादा बोल रहे हैं, मान लो कोई है कि चार घंटा की पढ़ाई करता है, तो क्या सबका एफिशिएंसी अलग होता है। कोई होता है कि चार घंटा में एकदम फुल्ली कॉन्सेंट्रेट किया, जितना पढ़ा एकदम सारा चीज़ अच्छे से समझ लिया, और कोई होता है कि चार घंटा में दो ही घंटा पढ़ा और दो घंटा उसका टाइम है ना सोचने में चला गया, तो मतलब क्या एफिशिएंसी वहां पे हाफ हो गया। तो वही यहाँ पे क्या है कि मोटर जो है ना कि sixty four point three kilowatt का मोटर लगाएंगे तो ये इनपुट कितना दे पाएगा, क्योंकि कुछ ना कुछ लॉस हो जा रहा है, एफिशिएंसी उतना नहीं है मोटर का, तो ये चालीस पॉइंट पाँच किलोवाट का फाइनली ये हम लोग को इतना पावर देगा। तो इसलिए क्या होता है, एफिशिएंसी जो जानते हैं हमेशा कि आउटपुट बाय इनपुट होता है, इनपुट पावर निकालना है हम लोग को, तो आउटपुट डिवाइड बाय इनपुट कर दिए तो यहाँ से निकल गया कि ये जो भी आ रहा है approx sixty four point three kilowatt. ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन है कि एग्जाम वगैरह में है ना, ये सब क्वेश्चन है कि तीन से चार मिनट में सोल्व हो जाएगा। एग्जाम में ये सब क्वेश्चन तीन से चार मिनट में सोल्व हो जाएगा, लंबा चौड़ा देखने में लगता है, ठीक है ना, लेकिन क्वेश्चन कुछ नहीं है इसमें। है कि मेन इस चीज को ध्यान में रखना, ये ध्यान में रहेगा तो क्वेश्चन तुरंत बन जाएगा। एक इसी पे दूसरा तुम लोग न्यूमेरिकल करो। देखो यहाँ पे न्यूमेरिकल क्या है, यहाँ पे भी सेम है, ठीक है ना, gear efficiency, motor efficiency, coefficient of friction of tub, weight of rope दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है, इंक्लिनेशन दिया हुआ है, टब का कैपेसिटी दिया है वन टन, और टेयर वेट खाली टब का कैपेसिटी पाँच सौ, मतलब खाली का वजन पाँच सौ के जी है, और उसमें लोड डाले हैं तो एक टन लोड लेने की कैपेसिटी है, मतलब टोटल जो टब का वजन हो जाएगा ना वन पॉइंट फाइव टन हो जाएगा, और आठ टब है तो eight into one point five हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को सोल्व करो, ठीक है ना, स्टेप बाय स्टेप चलना, ये कितना कितना आ रहा है वो बताते जाना, ठीक है ना। जैसे step by step mu W निकाल लो एक बार, ठीक है ना, म्यू डब्ल्यू जब निकल जाएगा तो एक फिर एक बार तुम लोग निकालो क्या, डब्ल्यू आई निकाल लो, जितना आएगा बताते जाना। फिर म्यू वन डब्ल्यू वन निकाल लो, और डब्लू वन आई निकाल लो, ठीक है ना। ये चारों निकालो तो मतलब एक तरीके से क्या हम लोग ट्रैक्टिव फोर्स निकालना है, ट्रैक्टिव फोर्स को हम लोग वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो भी पावर आएगा फिर उसको हम लोग एफिशिएंसी से डिवाइड कर देंगे तो मेरा उतना किलोवाट का मोटर लगाना पड़ेगा हम लोग। बहुत सारा कैलकुलेशन होता है कि ये सब जब पूरा ट्रेंड हो जाएगा ना, प्रैक्टिस हो जाएगा ना, तो बहुत सारा कैलकुलेशन माइंड में ही हो जाएगा, ठीक है ना। म्यू इंटू डब्लू, तो सीधा क्या हो गया, म्यू कितना है, म्यू टब के लिए one by sixty into W कितना है eight into one point five into thousand, ठीक है। और एक ऐसा भी कर सकते हो अगर तुम लोग डब्लू अलग से निकाल लेते हो, ठीक ना, डब्लू है कि अलग से निकाल लो और डब्लू वन अलग से निकाल लो, ऐसा भी कर सकते हो। डब्लू अगर अलग से निकालोगे सिर्फ तो eight into one point five into thousand आएगा, इतना केजी आएगा, ठीक है। तो एक जीरो कट गया, पंद्रह अट्ठे बीस, मतलब कितना एक लाख बारह हजार आ गया, ठीक है ना, बारह हजार के जी, ये डब्लू का वैल्यू आ गया। और डब्लू वन का वैल्यू इसी तरह निकालना चाहेंगे तो one point five into five hundred, तो मतलब सात सौ पचास के जी आ गया है। तो बस सिंपल वैल्यू पुट कर दो। यहाँ पे जो हम इतना लंबा चौड़ा वैल्यू पुट किए हुए हैं इसको हम इरेज कर देते हैं। ये क्या हो जाएगा, बारह हजार के जी हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, बारह हजार इंटू जो ग्रेडियंट दिया हुआ है वन बाय सिक्स हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, mu one one by ten, rope का वेट कितना है सात सौ पचास के जी हो जाएगा ये, और ये कितना है डब्लू वन सात सौ पचास, और ग्रेडियंट क्या है वन इन सिक्स है, खत्म। देखो इस तरीके से किया हम अलग अलग कर लें कितना इजी आ जाएगा तुरंत। ये कितना हो जाएगा, छः दूना ये टू हंड्रेड हो गया, ये टू थाउजेंड हो गया, ये सेवेंटी फाइव हो गया, और ये छः से कटेगा, छः से बारह छः तीन, एक सौ पच्चीस हो गया। तो टोटल ट्रैक्टिव फोर्स कितना आ जाएगा यहाँ से, ट्रैक्टिव फोर्स कितना आ जाएगा यहाँ से, two hundred plus two thousand plus seventy five plus one twenty five, बाईस तेईस चौबीस सौ के जी आ गया, ठीक है ना। ट्रैक्टिव फोर्स, तो पावर क्या हो जाएगा, फोर्स इंटू वेलोसिटी। तो ट्रैक्टिव फोर्स चौबीस सौ हो गया इंटू नाइन पॉइंट एट, ये न्यूटन में हो गया। स्पीड को हम लोग nine into five by eighteen कर लेते हैं, डिवाइड बाय थाउजेंड कर देते हैं, और जो ये इनपुट इतना पावर निकल जाएगा, ठीक है ना। और अगर इसी को हम लोग गियर इफिशियंसी से डिवाइड कर देंगे तो भी मेरा आंसर वही आएगा, मतलब जो फाइनल रिजल्ट आने का रहेगा वो यहाँ पे आ जाएगा, एक लाइन में आ जाएगा। ये मान लो लगभग चेक कर लेना तुम लोग भी, fifty eight point eight two kilowatt आएगा, ठीक है ना। अब हम लोग को मिनिमम कितना मोटर का पावर आना चाहिए, तो fifty eight point eight two divide by जो दिया हुआ है gear efficiency seventy by hundred into eighty four by hundred efficiency, तो एक तरीके से हंड्रेड किलोवाट के लगभग का मोटर रहना होगा। हंड्रेड किलोवाट का मोटर रखेंगे तो है कि उसका एफिशिएंसी सेवेंटी परसेंट जो गियर एफिशिएंसी है, मोटर एफिशिएंसी जो एट्टी परसेंट है, तो हम लोग को इनपुट पावर fifty eight point eight two, मतलब उसका आउटपुट जो होगा वो fifty eight point eight two का मिलेगा हंड्रेड किलोवाट का जब मोटर रखेंगे तो। तो बहुत इजी है, टफ नहीं है ये, ठीक है ना। सिर्फ तुम लोग को है कि सोचना ही कैसे सोल्व करना है एग्जाम में। तीन से चार मिनट क्वेश्चन का लगेगा और दो नंबर बहुत इजी से आ जाएगा। सभी का बना देखो, अगर कहीं भी कुछ भी डाउट होगा तो पूछ लेना। सभी का आ रहा है देखो एक बार आंसर आ गया ना सभी से।
ठीक, पहला न्यूमेरिकल था ना, दो न्यूमेरिकल इसका भी हो गया ना, दो न्यूमेरिकल सेम था। सिर्फ है कि ये देखना है कि हॉलेज इंजन मेरा कहाँ है, क्योंकि जब हॉलेज इंजन अगर हॉलेज ड्रम जो है ना अगर अंडरग्राउंड में कहीं रखेंगे तो उस केस में फॉर्मूला में फिर जो हम लोग मेन ये जो देखे हुए हैं ना फ्रिक्शनल ग्रेडियंट ग्रेविटेशनल जो फोर्स लग रहा है उसमें थोड़ा सा चेंजेस आ जाता है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें लोडेड टब को बाहर निकाल रहे हैं, उसमें खाली टब को अंदर खींचेगा वो, तो उस केस में एम्प्टी टब कैलकुलेशन में आ जाता है। और ये चीज का ध्यान रखना, देखो यहाँ पे लेंथ ऑफ इंक्लाइन दे दिया है पाँच सौ मीटर, ठीक है ना। अगर यहाँ पे देता क्या कि जो हम लोग डेप्थ से निकाल रहे हैं ना, ये जो डेप्थ है मान लो कि हम लोग माइंस वर्टिकल अगर दे दे कि अगर डेप्थ वर्ड यूज कर दिया कि हम लोग इतना डेप्थ से हम लोग होल कर रहे हैं और इस ये डेप्थ को अगर हंड्रेड मीटर दे दिया है तो उस केस में हम लोग ग्रेडियंट का यूज करके है ना हम लोग को ये लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन निकालना होगा, ये निकालना होगा, ठीक है ना। हो सकता है क्वेश्चन में डायरेक्टली ये ना दे, ये यहाँ पे क्या दिया हुआ है मान लो वन इन सेवन दिया होगा, ग्रेडियंट वन इन सेवन, मतलब क्या है कि एक वर्टिक सात हॉरिजॉन्टल चल रहे हैं तो एक मतलब सात ये चल रहे हैं हॉरिजॉन्टल चल रहे हैं तो एक वर्टिकल एक्चुअल में यहाँ पहुंच जा रहे हैं, ठीक है ना। तो उसी के अकॉर्डिंग क्या हो जाए कि हम लोग हंड्रेड मीटर वर्टिकल चल रहे हैं तो ये हम लोग हॉरिजॉन्टल कितना मूव करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ये निकालना होगा। मतलब क्या, हम फिर से बता बता देते हैं इसको। मान लो अगर वो दे देता है कि लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन नहीं दिया, वो वो दे दिया है कि ये ग्रेडियंट ठीक है वन इन सेवन का है, और हम लोग जो डेप्थ से पुल उठा मतलब जो कोयला आ रहा है डेप्थ से आ रहा है वो डेप्थ मान लो दे दिया है कि हंड्रेड मीटर का डेप्थ है, ठीक है। तो हम लोग क्या हॉलेज प्लेन तो ये है, हम लोग इसके अकॉर्डिंग हम लोग इसके अलोंग तो लेके जा रहे हैं कोयला को, टब को बाहर तो इसके अलोंग लेके जा रहे हैं, टब तो इधर से मेरा बाहर निकल रहा है, तो हमको इसका लेंथ निकालना होगा उस केस में। तो उस केस में इसका लेंथ कैसे निकलेगा, यहाँ इसका मतलब क्या है कि वन जब हॉरिजॉन्टल चल रहे हैं मतलब वन वन इन सेवन मतलब सेवन हॉरिजॉन्टल चल रहे हैं तो वन वर्टिकल आ रहे हैं, ये सेवन चल रहे हैं तो ये वन, तो एक्चुअल में मतलब ये क्या डिस्टेंस हो जाएगा सेवन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। तो वही यहाँ पे करना होगा, क्या हो गया ये हंड्रेड मीटर वर्टिकल चलेंगे तो मतलब सात सौ मीटर जब हॉरिजॉन्टल चलेंगे तो हंड्रेड मीटर वर्टिकल में आ जाएंगे, तो उस केस में ये क्या हो जाएगा सात सौ का स्क्वायर प्लस हंड्रेड का स्क्वायर। तो यहाँ से मेरा लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन निकलेगा। तो इस चीज को स्पेशल तुम लोग ध्यान रखना कि किसका डाटा दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है, ठीक है। इसी क्वेश्चन में और वेरिएशन क्या कर सकता है कि हम लोग को जो डाय अभी ये जो क्वेश्चन निकाले हैं जो हम लोग सोल्व किए, यही क्वेश्चन सोल्व किए ना, चलो ये इसी का एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है ना। ये जो क्वेश्चन सोल्व किए हैं, अगर इसी क्वेश्चन में दे दे कि डाया ऑफ रोप क्या होगा, कि हम लोग जो रोप यूज कर रहे हैं उसका डायमीटर क्या होगा, तो उस केस में ध्यान रखना हम लोग क्या दिखना लिखना होगा वहां पे कि breaking load of rope equal to जितना रोप में सिर्फ टेंशन लगा, rope tension into factor of safety, ठीक है। तो इस केस में सिर्फ अगर हम लोग निकालेंगे कि रोप में टेंशन कितना लग रहा है, ठीक है, ट्रैक्टिव एफर्ट नहीं निकाल रहे हैं, निकालेंगे क्या कि रोप में टेंशन कितना लग रहा है। तो उस केस में जो रोप पे टेंशन लगेगा ना वो सिर्फ क्या हो जाएगा, जी प्लस एफ होगा, ठीक है ना। इस चीज को ध्यान रखना है। जो रोप पे टेंशन लगेगा मतलब ग्रेविटेशनल, मतलब जो फोर्स लग रहा है टब पे, ये टब है, ठीक है ना, टब को खींच रहा है, ये रोप खींच रहा है टब को, ठीक है ना। तो टब पे कितना टेंशन आ रहा है, तो टब को खींचने में रोप पे कितना टेंशन आ रहा है, रोप पर कितना टेंशन आ रहा है, ये निकालना है। तो ये क्या होता है, जी प्लस एफ, मतलब क्या हम लोग का जो भी निकाले हैं ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन टब और फ्रिक्शनल फोर्स ऑन टब। तो जी प्लस एफ मान लो अभी हम लोग कितना निकाल लेते हैं यहाँ पे, ये हो गया एफ हो गया, ये जी हो गया, मतलब दो हज़ार प्लस दो सौ बाईस सौ हो गया, ठीक है ना, ये बाईस सौ हो गया। मान लो फैक्टर ऑफ सेफ्टी अगर रोप का, कि हॉलेज रोप है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी आठ से कम नहीं होना चाहिए, हम आठ मान लेते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये इतना केजी में होगा। अगर इसको टन में करना चाहेंगे थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब सेवनटीन पॉइंट सिक्स टन, इतना ब्रेकिंग लोड है रोप का, ठीक है ना, ब्रेकिंग लोड। अब हमको अभी पूछ रहा है क्या, डायमीटर पूछ रहा है, डायमीटर कैसे निकालेंगे हम लोग यहाँ से, तो ये ध्यान रखना। हो सकता है कि ये जो ब्रेकिंग लोड निकाले हैं ना, ब्रेकिंग लोड जो भी रोप का निकाल रहे हैं, ये हम लोग को हो सकता है कुछ रिलेशनशिप दिया हुआ रहेगा कि ब्रेकिंग लोड ऑफ जो रोप है वो zero point six three C का स्क्वायर है। सी हो गया सरकमफेरेंस, मतलब सी सरकमफेरेंस मतलब क्या, टू पाई are, या इसको पाई डी भी लिख सकते हैं। तो ब्रेकिंग लोड ऑफ रोप कितना है, सेवनटीन पॉइंट सिक्स टन है, और zero point six three C का स्क्वायर। तो सी कितना निकल जाएगा यहाँ से, seventeen point six divide by zero point six three, तो ये क्या हो जाएगा, पाई डी हो जाएगा। तो डी कैसे निकल जाएगा यहाँ से, जितना भी है seventeen point six zero point six three into one by pi. तो ये जो डी आएगा ना, ये जो फॉर्मूला अगर मान लो दिया हुआ रहेगा, कुछ भी दिया हुआ रहेगा, सेंटीमीटर किसी किस में दिया हुआ है सेंटीमीटर में, तो यहाँ पे जो भी निकल रहा है ये वो सेंटीमीटर में निकल रहा है, ठीक है ना। कुछ भी रहेगा वो यूनिट दिया हुआ रहेगा कि सी किस में है, मीटर में है, किलोमीटर में है, सेंटीमीटर में, वो सी का यूनिट दिया हुआ रहेगा। तो यहाँ पे क्या है, सी हम लोग सेंटीमीटर में ले रहे हैं, तो ये जो भी वैल्यू निकल जाएगा ये मेरा डायमीटर ऑफ रोप निकल जाएगा। तो डायमीटर ऑफ रोप कैसे निकालेंगे, उसके लिए कि हम लोग फैक्टर ऑफ सेफ्टी चाहिए और रोप का टेंशन चाहिए। रोप में क्या टेंशन लग रहा है, दो ही टेंशन लग रहा है कि टब को खींचने में कितना टेंशन लग रहा है। फोर्स तो चार लग रहा था, रब रोप का भी हम लोग फोर्स कंसीडर कर रहे थे कि उस पर फ्रिक्शनल फोर्स क्या लग रहा है और क्या बोलते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लग रहा है। लेकिन जब हम लोग सिर्फ टेंशन की बात करेंगे, रोप में कितना टेंशन लग रहा है, तो टब को खींचने में जो लग रहा है बस, तो लोडेड टब को खींचने में साथ में जो टब में जो ग्रेडियंट वाला काम कर रहा है, जो फ्रिक्शनल काम कर रहा है, बस ये दोनों को जोड़ देंगे तो ये जो भी आएगा उसको फैक्टर ऑफ सेफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे। एक तरीके से फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या हो गया, breaking load of rope divide by rope tension. Breaking load, breaking strength जो भी रहेगा वैसा करके, ठीक है ना, ब्रेकिंग लोड और रोप टेंशन जो factor of safety last class में भी समझाए थे। ब्रेकिंग लोड मान लो दिया हुआ रहेगा दस टन, बीस टन कुछ दिया हुआ है, और रोप में टेंशन मान लो कम आएगा, मतलब क्या, रोप मेरा सेफ है। अगर टेंशन ज़्यादा हो जाएगा और उसका ब्रेकिंग लोड कम रहेगा, स्ट्रेंथ कम रहेगा और टेंशन ज़्यादा हो जाएगा, मतलब क्या, फैक्टर ऑफ सेफ्टी मेरा कम हो जाएगा, उसके मतलब लेस देन वन हो जाएगा, हमारा रोप टूट जाएगा। इसका ध्यान रखना, हो सकता है ऐसा कुछ फॉर्मूला दे दे, क्योंकि s ghatak वाले बुक में ऐसा एक रिलेशनशिप दिया हुआ है।
ठीक है, तो इतना समझ में आया, ज़्यादा तो कुछ नहीं हो रहा है ये बताओ, नहीं तो आज ये क्लास यहीं समाप्त करेंगे, नहीं तो फिर एक न्यूमेरिकल और सोल्व कर सकते हैं हम लोग फिर। ठीक है, एक क्वेश्चन सोल्व करो ब्रेकिंग लोड से रिलेटेड है, ठीक है ना। अभी जो हम थोड़ा सा एक्सप्लेन किए थे उसी से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल सोल्व करो, हम क्वेश्चन थोड़ा सा लिख दे रहे हैं, ठीक है। कि एक डायरेक्ट rope haulage है कि उसको मतलब इंस्टॉल करने का जरूरत है कि माइंस से कितना टन प्रोडक्शन हो रहा है, दो सौ टन प्रोडक्शन पर डे हो रहा है, ठीक है ना। जो इंक्लाइनेशन है सिम का आई हम लिख दे रहे हैं, ग्रेडियंट जो है वन इन टेन दिया हुआ है, डिस्टेंस ऑफ इंक्लाइन पाथ मतलब लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन दे दिया है five hundred metre, speed of rope दिया हुआ है twelve kilometre per hour, efficiency जो गियर का है वो दिया हुआ है सेवेंटी परसेंट, ठीक है। ग्रॉस वेट जो दिया हुआ है टब का वन पॉइंट फाइव टन और टेयर वेट जो दिया हुआ है वो जीरो पॉइंट फाइव टन। तो बोला है find the H P of haulage, कि कितना हॉर्स पावर को हम लोग मोटर लगाएंगे। पहले किलोवाट निकाल लो, हम लोग ये जानते हैं कि वन एच पी जो होता है वो सात सौ छियालीस वाट होता है, ठीक है ना। तो हम लोग वाट में निकल जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग एच पी में उसको चेंज कर सकते हैं। कोफिशिएंट ऑफ जो फ्रिक्शन है टब का वो वन बाय फिफ्टी सिक्स दिया हुआ है। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो रोप का है वो वन बाय टेन दिया हुआ है। फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो दिया हुआ है वो एट दिया हुआ है। स्पीड ऑफ हॉलेज दिया हुआ है, ठीक है ना। Time required for changing and delay, इस क्वेश्चन में सारा चीज पूछ लिया जो अभी तक बताया है ना, time required for changing and delay, ये क्वेश्चन सोल्व करो, सारा का सारा एक ही क्वेश्चन में आ गया। सात मिनट दिया हुआ है, ठीक है। और देख लेते और कोई चीज दिया हुआ है।
जो इफेक्टिव होलिंग टाइम है ना, प्रोडक्शन दिया हुआ है कि माइंस जो है ना दो शिफ्ट में चल रहा है, दो शिफ्ट में चल रहा है, और ये जो इफेक्टिव होलिंग टाइम है पर शिफ्ट, ये इफेक्टिव होलिंग टाइम दे दिया है सिक्स आवर का। ठीक है, इस क्वेश्चन में क्या क्या पूछा है हम बता दे रहे, लिखते रहे एक बार। वेट ऑफ, इसमें ये बताना हमको कि डाया ऑफ रोप कितना है, कितना एच पी का हम लोग मोटर यूज करेंगे और कितना नंबर ऑफ टब चाहिए होगा। ठीक है ना, नंबर ऑफ टब कितना चाहिए होगा। तो पहले नंबर ऑफ टब सोल्व करना होगा, एच पी भी निकाल सकते हो, डाया ऑफ रोप भी वहीं से निकल जाएगा। तो ये इतना सारा क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, इतना सारा डाटा दिया हुआ है। तो ये डाटा का यूज करके तुम लोग निकालो कि पहले तो निकालो कि दो सौ टन पर डे प्रोडक्शन करना है, पर शिफ्ट कितना प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है ना, और फिर एक घंटे में कितना प्रोडक्शन हो रहा है। जो स्टेप है नंबर ऑफ टब निकालने के लिए, नंबर ऑफ टब निकालने के लिए क्या करना होगा, टन पर आवर, यही ना कि एक घंटे में कितना टन प्रोडक्शन हो रहा है और एक घंटे में कितना ट्रिप हो रहा है, कितना ट्रिप हो रहा है वन आवर में, दोनों को इक्वेट कर देंगे हम लोग, तो उससे क्या निकल जाएगा मेरा वहां से नंबर ऑफ टब। और नंबर ऑफ टब कैसे, तो यहाँ क्या दिया हुआ, ग्रॉस वेट दिया हुआ है और टेयर वेट दिया हुआ है। मतलब ग्रॉस वेट मतलब क्या, टेयर प्लस कोयला उसमें लोड है, ठीक है ना, जो भी मटेरियल उसमें लोड, टेयर प्लस कोल का दिया हुआ है one point five, tare zero point five दिया हुआ है, तो कोयला निकल जाएगा वन। मतलब टब का कैपेसिटी कितना है कोयला लेने का, एक टन कैपेसिटी है कोयला लेने का टब का। तो यहाँ से निकाल दो तुम लोग पहले कि कितना नंबर ऑफ टब चाहिए, पहले ये निकाल के दो, ठीक है ना। बहुत स्टेप बाय स्टेप चलेंगे हम, पहले नंबर ऑफ टब निकाल दो।
इसके लिए हम लोग को लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन चाहिए होगा, वो भी दिया हुआ है, ठीक है ना। उसके लिए ये चाहिए, ये चाहिए और ये चाहिए, बस ये तीन पता रहेगा। और यहाँ से कोयला मतलब टब में कितना कैपेसिटी है कोयला लेने का, एक टन का है। तो बताओ निकाल कितना आ रहा है। आया क्वेश्चन समझ में आया क्या है? पहले टब निकाल दो, ठीक है ना। इस क्वेश्चन में सारा चीज है। और s ghatak जिसके पास बुक है, बहुत सारा न्यूमेरिकल दिया हुआ है क्वेश्चन सॉल्व करना, ठीक है ना। क्योंकि इसी में आगे बैलेंस ड्रम का पढ़ना है, तरह तरह का न्यूमेरिकल पढ़ना है। rope haulage मतलब डायरेक्ट rope haulage में कम से, और डायरेक्ट rope haulage नहीं, सारा rope haulage मिलाकर आज तो पहला क्लास ही है, कम से कम चार से पाँच क्लास लगेगा, ठीक है ना, तो जाके कंप्लीट होगा। उसके बाद फिर हम लोग लोकोमोटिव टच करेंगे, उसके बाद लोकोमोटिव खत्म होगा तो फिर पंप स्टार्ट करेंगे। सॉल्व करो सभी लोग। पहले हमको ये बताना कि नंबर ऑफ टब कितना चाहिए, ठीक है ना। देखते हैं कहीं सॉल्व करते हैं यहीं पे कम स्पेस में, ठीक है ना, कि दो सौ टन कोयला जो है दो शिफ्ट में आ रहा है, ठीक है ना। तो एक शिफ्ट में हंड्रेड टन, एक शिफ्ट का वर्किंग टाइम सिक्स आवर, मतलब सोलह छः छियानवे, इसको राउंड अप सत्रह कर देते हैं कि सत्रह टन कोयला पर आवर निकल रहा है, एक घंटा में सत्रह टन कोयला, ठीक है। अब स्पीड देख लेते हैं क्या दिया हुआ है, बारह किलोमीटर पर आवर, बारह हजार डिवाइड बाय सिक्सटी, बारह पच्चीस साठ, ये हो गया दो सौ मीटर पर मिनट। कि एक मिनट में दो सौ मीटर ट्रेवल करता है तो पाँच सौ मीटर दो मिनट में ट्रेवल करता है, मतलब दो मिनट अंदर जाने में प्लस दो मिनट, दो से ढाई मिनट में, ढाई मिनट अंदर जाने में प्लस ढाई मिनट बाहर आने में प्लस जो चेंजिंग टाइम था, डिले था, वो सात मिनट दिया हुआ है, प्लस सेवन, कितना हो गया सात पाँच बारह मिनट।
मतलब क्या, बारह मिनट में एक ट्रिप कर रहा है तो एक घंटे में कितना ट्रिप करेगा, पांच ट्रिप। ये पांच ट्रिप वन आवर में होगा। अब क्या है कि एक घंटे में सत्रह टन कर रहा है और एक घंटे में पांच ट्रिप कर रहा है, मतलब क्या, पांच ट्रिप में सत्रह टन हो रहा है कोयला, तो एक ट्रिप में सेवेंटीन बाय फाइव, मतलब क्या, पाँच तिया पंद्रह, दो पाँच छः बीस, थ्री पॉइंट फोर, एक ट्रिप में थ्री पॉइंट फोर टन कोयला हो रहा है, ठीक है ना। तो इसको राउंड अप करते थ्री पॉइंट फोर को थ्री पॉइंट फाइव कर देते हैं कि एक ट्रिप में थ्री पॉइंट फाइव टन कोयला आ रहा है, तो कितना नंबर ऑफ टब चाहिए कि एक टब का कैपेसिटी एक टन का है, तो थ्री पॉइंट फाइव टन के लिए हम लोग साढ़े तीन टब चाहिए, तो साढ़े तीन टब तो होगा नहीं, तो हम लोग को चार टब मिलना चाहिए। यहाँ तक आया सभी का? हम लोग कितना टब चाहिए होगा, दो सौ टन एक दिन में प्रोडक्शन करना है, तो हम लोग को चार टब चाहिए होगा। इस स्टेप में किसी को दिक्कत हुआ ये बताओ, अभी तक सभी का आंसर नंबर ऑफ टब का आ जाना चाहिए था, क्यों नहीं आया ये मुझे समझ में नहीं आया। आदित्य, अर्पित, सुभाजीत, अभिशेष, मंजीत, हाँ या ना, कुछ तो बोलो, कोई ना कुछ बोल रहे हो। फोर आ गया सुभाजीत का, चलो फोर आया, और किसी का आया फोर? ठीक है, फोर टब आ गया ना, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट स्टेप बढ़ते हैं। हम लोग क्या निकालना चाहेंगे, अब ट्रैक्टिव फोर्स निकालना चाहेंगे, ठीक है ना। हम लोग नेक्स्ट स्टेप मूव करते हैं, हम लोग ट्रैक्टिव फोर्स निकालना चाहेंगे। जो हम लोग जानते हैं कि फुल लोडेड टब का पे कितना फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, फिर कितना ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, और रोप पे रोप पर कितना फ्रिक्शनल फोर्स मतलब फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, और रोप पे कितना ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। तो ये ट्रैक्टिव फोर्स है। टब का दिया हुआ है फ्रिक्शन वहां पे, ठीक है ना। इसके लिए एक बार डब्लू निकाल लो अलग से कि टोटल चार टब आया है, ठीक है ना। और जो भी हम लोग ट्रैक्टिव फोर्स निकालते थे वो full tub, full loaded tub पे निकालते थे, मतलब क्या, ग्रोस वेट पे, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, फोर टब है और टोटल टब का वजन कितना आ जाएगा एक टब का, one point five ton into thousand K G, पंद्रह चक साठ, मतलब छः हज़ार के जी हो गया डब्लू का वैल्यू। अब डब्लू वन निकालने के लिए एक चीज़ देना चाहिए था कि पर केजी मीटर मतलब क्या रोप का वेट है। तो रोप का वेट यहाँ पे एक डाटा लिख लो, क्या है, zero point five one K G per metre rope का जो वेट है। तो सिंपल है, यहाँ पे रोप का weight zero point five one K G per metre है, तो लेंथ ऑफ हॉलेज प्लेन कितना दिया है, फाइव हंड्रेड मीटर दिया है, इतना केजी, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, दो जीरो कट गया, फाइव और दो सौ पचपन के जी, दो सौ पचपन ही होगा ना, पाँच, ठीक है। अब इसी को यहाँ वैल्यू पुट कर दो, म्यू का वैल्यू कितना दिया हुआ है टब वाला का, one by fifty six, one by fifty six into six thousand plus six thousand into I का वैल्यू कितना दिया हुआ है, one in ten, plus mu one कितना दिया हुआ है, वन बाय टेन दिया हुआ है, और रोप का वेट दो सौ पचपन के जी आ गया, प्लस डब्लू वन दो सौ पचपन है और ये वन बाय टेन आ गया। यहाँ तक तो मैं तो किसी को कुछ दिक्कत नहीं होना चाहिए।
ठीक है, ये लगभग एक सौ सात केजी के लगभग आ जाएगा ये, plus six hundred K G plus twenty five point five K G plus twenty five point five K G. तो ये ओवरऑल अगर जोड़ेंगे सम होगा इसका सेवन फिफ्टी एट के जी। तो ये अभी ट्रैक्टिव फोर्स निकला। अब हम लोग पावर निकालेंगे, force into velocity. Seven fifty eight into nine point eight किए थे, न्यूटन में कन्वर्ट हो गया। स्पीड दिया हुआ था, स्पीड कितना दिया हुआ था, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर, तो twelve into five by eighteen कर दिए। ठीक है, ये जो भी आएगा ये इतना वाट में आ जाएगा, ठीक है ना, वाट में आ जाएगा ये। अब है कि हम लोग एफिशिएंसी निकालना होगा, मतलब एक्चुअल में कितना मोटर, मतलब कितना पावर का मोटर यूज करेंगे, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एफिशिएंसी से हम लोग डिवाइड करना होगा। एफिशिएंसी क्या होता है, आउटपुट बाय इनपुट। जब हम लोग आउटपुट इतना लेना है तो इनपुट कितना देना होगा, इसे बढ़ा कर ही देना होगा। तो जो भी वैल्यू ऊपर आएगा साठ बाय एट्टीन इंटू जो भी एफिशिएंसी का वैल्यू दिया हुआ है, एफिशिएंसी का वैल्यू कितना दिया हुआ था यहाँ पे सत्तर परसेंट, तो ठीक है सेवेंटी बाय हंड्रेड ले लेते हैं, हंड्रेड ऊपर चला गया, तो ये इतना वाट आएगा। इसको और थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं तो ये किलो वाट आ जाएगा। अब हम लोग जानते हैं कि वन एच पी जो होता है सात सौ छियालीस वाट होता है, या इसको लिख सकते हैं कि point seven four six kilo watt equal to one H P. तो जितना भी वैल्यू यहाँ आएगा इतना किलो वाट बराबर उतना इंटू उतना, उस तरीके से एच पी निकल जाएगा यहाँ पर हॉर्स पावर ऑफ मोटर। कहाँ दिक्कत हो रहा है ये बताओ। देखो क्वेश्चन क्या है, स्टेप बाय स्टेप है, नंबर ऑफ टब निकालना। नंबर ऑफ टब निकालने की जरूरत क्यों पड़ा, क्योंकि हम लोग इस क्वेश्चन में डायरेक्ट नंबर ऑफ टब नहीं दिया हुआ था, इसलिए हम लोग को जरूरत पड़ा था। तो जो भी आंसर आएगा चेक करना, इसका आंसर जो आना चाहिए forty seven point five H P के लगभग आएगा, ठीक है ना।